अंतरराष्ट्रीय युवा विद्वान, जैन दर्शन में यूनिवर्सिटी टॉप व गोल्ड मेडलिस्ट, जैन सिद्धांत एवं न्याय विषयों को सरलता से समझाने वाले, यूएसए, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया आदि अनेक देशों में जैन धर्म की महती प्रभावना करने वाले, पंडित टोडरमल पुरस्कार, युवा विद्वत रत्न आदि अनेक पुरस्कारों से सम्मानित मूर्धन्य विद्वान डॉक्टर संजीव कुमार गोधा जयपुर द्वारा जानिए धर्म का मर्म।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं श्रीमती संस्कृति जी गोधा के नाना जी एवं नानी जी, स्वर्गीय श्री राजमल जी गोधा, श्रीमती भंवर देवी जी गोधा, लवाण जिला दौसा, राजस्थान।
बहुत छोटा सा तब की बात कह रहा हूं। हम सुमत प्रकाश जी भाई साहब बच्चों को आगे बुला लेते हैं, हमेशा अनुमोदना करते हैं, बच्चों को आगे ले आओ, युवाओं को आगे ले आओ, साथियों को आगे ले आओ। ऐसा है। ये स्थितिकरण कितना जरूरी है। ये कह रहे हैं कोई व्यक्ति सम्यक दर्शन से गिर रहा हो, कोई व्यक्ति सम्यक चारित्र से गिर रहा हो, धर्म मार्ग से विचलित हो रहा हो कोई व्यक्ति, क्या उनको धर्म वत्सल धर्मात्माओं का कर्तव्य है, इट्स आवर ड्यूटी. क्या कर्तव्य है हमारा कि न गिरने दें, गिरने नहीं देवें भाई साहब, संभालिए ना, हम नहीं संभालेंगे तो कौन संभालेगा क्या? क्योंकि गिरते हुए को उठाना ही, गिरते हुए को उठाना ही धर्मात्मा का कर्तव्य है। इसका नाम स्थितिकरण नाम का अंग है भाई साहब। क्या इसका नाम स्थितिकरण नाम का अंग है। गिरते हुए को धर्म मार्ग से विचलित नहीं होने देंगे। किसी भी तरह के आ जाते हैं, पाप कर्म के उदय आ जाते हैं। सुबह इस तरह का प्रकरण चल रहा है मोक्ष मार्ग प्रकाशक में कि साहब सम्यक दृष्टि ज्ञानी जीव की ऐसी श्रद्धाएं, पेज नंबर 321 मोक्ष मार्ग प्रकाशक में, सम्यक दृष्टि ज्ञानी जीव की इतनी श्रद्धाएं क्या, और इतनी श्रद्धाएं तो फिर वो कषाय क्यों करता है? प्रश्न उठता है भाई, वो जानता है कषाय नहीं करना चाहिए, फिर क्यों करता है इतना समझदार होकर के? सम्यक दृष्टि ज्ञानी जीव जानता है कि पैसे में सुख नहीं है, भोगों में सुख नहीं है, तो फिर दुकान क्यों चलाता है, बिजनेस क्यों करता है? ये, ये बड़े बड़े गजब की चर्चाएं हैं। पिछले एक दो दिन के अंदर ये चर्चाएं हुई हैं सुबह के मोक्ष मार्ग प्रकाशक के अंदर, बड़ी मार्मिक चर्चाएं हैं। विचार करना गंभीरता से, 181, 182 नंबर के प्रवचन है शायद, 180, 181, 182 नंबर के प्रवचन होंगे।
तीन कषाय मौजूद है भाई।
अरे भैया वो भगवान नहीं हो गया है, उसकी श्रद्धा बदली है, उसका अभिप्राय बदला है, उसकी मान्यता बदली है, आचरण धीरे धीरे सुधरेगा, धीरे धीरे बदलेगा।
क्या ये बात कम है कि वो उसमें होने वाले नफा और नुकसान को देख करके ज़्यादा प्रभावित नहीं होता है? लाखों रुपयों का नुकसान हो जाए तब भी वो सहजता से उस बात को झेल जाता है। लाखों करोड़ों का प्रॉफिट भी हो जाए तब भी वो सहज रहता है, ज़्यादा फूलता नहीं है। थोड़ा प्रसन्न भी दिखाई देगा तो थोड़ी देर बाद में समझ जाएगा, वो जानता है क्या दम है इन चीज़ में। तो ये, ये जो चीज़ अंदर में आ गई है, ये कुछ अलग चीज़ है। आपको लगेगा गुस्सा करता हुआ, गुस्सा कर रहा है, बिल्कुल दिखेगा गुस्सा करता हुआ, अभी कोई भगवान नहीं बन गया है, अभी अप्रत्याख्यानावरण मौजूद है, प्रत्याख्यानावरण मौजूद है, संज्वलन मौजूद है, अभी तीन के तीन कषाय चौकड़ी उसके जीवन में मौजूद है, उसके बावजूद भी, उसके बावजूद भी मंदता जरूर है। ये कह रहे हैं स्थितिकरण जरूरी है, उनको भी समझाइए आप। किसी व्यक्ति को यदि आप धर्म से विचलित होते हुए देख रहे हैं तो आप समय देख करके, अवसर देख करके, प्रसंग देख करके आप उन्हें जरूर समझाने का प्रयत्न कीजिए, वे जरूर समझेंगे। समझेगा वही जो समझदार होगा। कोई देखो बात ऐसी होती है, कई बार दुनिया भर में ऐसी स्थितियां बनती है, लोग ये कहते हैं मुझे मुझे समझाते हो क्या, उसको तो कोई समझाता ही नहीं है, मुझे ही समझाते हो, जिसको देखो मुझे मुझे समझाता है, क्या करें बोलो। घर में चार बेटे हैं तो एक को ज़्यादा समझाया जाता है, बार बार में समझाते हैं, और आप मुझे मुझे काम बतलाते हो, आप उसको तो बतलाते ही नहीं हो, वो क्या कर रहा है उसे तो कुछ कहते ही नहीं हो। क्या दो बहुएं हैं तो आप मेरे को ही कहते हो, मेरे को ही टोकते हो, उसको टोकते ही नहीं हो। मतलब घर घर में इस तरह की परिस्थितियां सारे दुनिया भर में देखी जाती है। सुनिए भाई साहब, मैं ये कहना चाह रहा हूं, आप समझदार हैं इसलिए आपको कहा जा रहा है, इस बात को पॉजिटिव लीजिए। क्या जिसमें समझने की योग्यता दिखाई देती है, जिसमें समझने की पात्रता दिखाई देती है, जो गुणवान दिखाई देता है, जो शिष्टाचारी दिखाई देता है, जो विनयी दिखाई देता है, उसे समझाया जाता है। क्या क्या भाई साहब, कोई बात तो नहीं, यदि आपके साथ में ऐसा हो रहा है, हर व्यक्ति आप ही आपको समझा रहा है, तो कोई बात नहीं, आप चिंता मत कीजिए। आप ये समझिए ये मुझे चाहते हैं इसलिए मुझे समझा रहे हैं। क्या मैं कितना भाग्यशाली हूं कि इनको भरोसा है कि ये समझाने से समझ जाएंगे। क्या ये कितनी बड़ी चीज होती है। किसी व्यक्ति को आपके ऊपर इस बात का भरोसा होना कि ये समझाने से समझ जाएंगे, तभी तो वो समझाने का स्टेप उठाता है। नहीं तो दुनिया में बहुत सारे लोगों के लिए तो ये बात फेमस होती है, किसी को समझाने के लिए बात कही जाए तो लोग पहले ही हाथ जोड़ देते हैं, अरे भाई साहब दूर से ही हाथ जोड़े, उनको कौन समझाए भैया, हम नहीं समझा सकते। दुनिया में लोगों के लिए उनको भाई साहब मुझे नहीं समझाना भैया, और चार बातें मुझे और सुनने को मिल जाए, उनको नहीं समझाएंगे हम भाई साहब, उनको नहीं समझा सकते। तो यदि आपको कोई व्यक्ति समझा रहा है, इसका मतलब ये है कि उसे आपके ऊपर भरोसा है, आपको प्रसन्न हो जाना चाहिए। आप दुखी हो रहे हो इस बात को सुन करके, बहुत टेढ़ी खीर है, मैं जानता हूं, लेकिन फिर भी चूंकि प्रकरण चल रहा है यहां स्थितिकरण का, यहां प्रकरण चल रहा है चारित्र से विचलित होने पर भी कोई धर्मात्मा व्यक्ति रात्रि भोजन का मन हो गया उसका, थोड़ा सा माइंड डिस्टर्ब हो गया, रात को खाने के लिए मांगने लगे, हैं, थोड़ा सा ऐसा हो जाता है ना, ऑक्सीजन लेवल कम हो गया, वात पित्त कफ का संतुलन बिगड़ गया, दिमाग अस्वस्थ हो गया, दिमाग में चढ़ गया पता नहीं क्या, कौन सा कीड़ा नस के अंदर यहाँ चढ़ गया किसी जगह पर, बहुत विचलित हो जाता है, उसको पता ही नहीं है, वो रात को भोजन मांगने लगा। आप उसे प्यार से समझाइए। स्थितिकरण बहुत बातें हैं, आप उन्हें धर्म मार्ग से कैसे जोड़ सकते हैं, ये सारे प्रयास स्थितिकरण के अंतर्गत किए जाते हैं। धर्मात्माओं का कर्तव्य है कि गिरने न देवें, ये कर्तव्य है हमारा।
भी नहीं गिरे, भी नहीं गिरे, उनको भी नहीं गिरने देंगे।
स्वयं भी न गिरें और गिरने भी न देवें। लेकिन कब होगा ये? जब इसके पहले उपगूहन निकल चुका है। समझ रहे हैं आप? आप उसके दोषों को पब्लिक के बीच में, लोगों के बीच में, समाज के बीच में उजागर नहीं करेंगे। क्या पता नहीं किसने एक एग्जाम्पल दिया था, किसी विद्वान ने, भूल गया मैं, बेटा सिगरेट पीता था क्या, और छुप छुप करके पीता था, तो किसी ने आकर के उसके पिताजी से कहा, क्या क्या आपको पता है आपका बेटा सिगरेट पीता है? क्या मना करो उसको कि सुनो, छुप करके पीता है ना, मुझे मालूम है कि वो पीता है।
डरता चेहरा क्या चल रहा है?
क्या क्या मुझे, मुझे मालूम है कि वो पीता है। तो फिर आप उसको बोले नहीं, जो कर रहा है उसको दूसरी तरह से समझाया जाएगा, ये कह करके नहीं बतलाया जाएगा कि तू पीता है मुझे मालूम है।
तो आप
यदि उसे इस बात का पता लग गया कि पिताजी को मालूम है मैं सिगरेट पीता हूं, तो फिर क्या होगा?
सामने से जाएंगे।
अभी तक तो छिप करके पीता था, अब मेरे सामने आकर के पिएगा कि मालूम है पिताजी को, तो ये तो जानते, फिर क्या होगा? तो क्या करना, ये पता होते हुए भी उमाकांत जी, इस बात का पता होते हुए भी कि वो सिगरेट पीता है, कभी उसके सामने उजागर मत करना। लेकिन जब वो बैठा हुआ हो तो न्यूज़पेपर के पन्ने बदलते हुए कभी-कभी ये कह देना, अरे यार ये सिगरेट पीने वालों के कैंसर बहुत हो रहे हैं आजकल। आ, आ, आप समझ में आ रही है बात? मतलब तरीका सिखा रही है, ये जिनवाणी सिखा रही है यहाँ, ये कह रही है आपको स्थितिकरण करना है ना कि वो गलत रास्ते पर नहीं चले। तो गलत रास्ते पर नहीं चलने के लिए जो स्थितिकरण किया जाएगा वो स्थितिकरण उपगूहन पूर्वक होगा। इसलिए 5 नंबर पर उपगूहन है और 6 नंबर पर स्थितिकरण है। क्या मैं इसलिए कह रहा हूं इनमें जो क्रम है, यद्यपि कोई क्रम नहीं है, आठों अंग ज्ञानी के जीवन में एक साथ होते हैं। सम्यक दृष्टि के ये निशंकित आदि आठ अंग एक साथ होते हैं, लेकिन तो भी क्या
हम बैठा दिया ज्ञानियों ने।
ये क्रम, जब आपसे आठ अंगों के नाम पूछे जाते हैं, सारे जिनागम को उठा करके देख लेना न, आठ अंगों के नाम देखना, पहला निशंकित, फिर निकांक्षित, निर्विचिकित्सा, अमूढ़ दृष्टि, उपगुहन, स्थितिकरण, वात्सल्य, प्रभावना, इसी क्रम से मिलेंगे आठों नाम। क्यों भैया क्रम भंग कर दिया तो क्या फर्क पड़ जाएगा? नहीं, ये क्रम है। तो क्या बात कर रहे हो साहब, ये भी कोई क्रम है, इनमें क्या एक क्रम है? नहीं है, फर्क है, बात है। कुछ बात कहना चाहते हैं यहां, कुछ सिखाना चाहते हैं। ये आर्ट ऑफ लिविंग है, ये जीवन जीने की कला है। ज्ञानी का जीवन ऐसा होता है। अरे इसलिए ज्ञानी के माध्यम से प्रभावना होती है। प्रमोद जी भाई साहब, क्या ज्ञानियों के माध्यम से प्रभावना क्यों होती है? इसलिए होती है प्रभावना क्योंकि उसका हृदय पवित्र है। ज्ञानियों के माध्यम से प्रभावना इसलिए होती है क्योंकि उनका मन पवित्र है, उनके मन में खोट नहीं है, उनके दिल में खोट नहीं है, इसलिए उनके माध्यम से प्रभावना होती है। ठुकरा करके चले आए गुरुदेव राजपाट वैभव ठाट को, सबको यश प्रतिष्ठा मान सम्मान को, आत्मकल्याण के लिए कि क्या हुआ फिर? अपने आप प्रभावना होती। आत्मा प्रभावनी और रत्नत्रय तेजसा, कल आएगी चर्चा, प्रभावना अंग की चर्चा करेंगे, सब करेंगे। कैसे होती है प्रभावना? दिल से होनी चाहिए, अंदर से होनी चाहिए प्रभावना, दिखावटी नहीं होनी चाहिए, प्रदर्शन नहीं होना चाहिए। एक दिन शत्र चूड़ामणि के प्रवचन के अंदर बड़ी गजब की चर्चा आई थी, पांच सात दिन पुरानी बात है, दो पांच दिन पुरानी बात। धर्म की औषधि और धन रूपी औषधि, इसकी चर्चा की थी। धर्म रूपी औषधि और धन रूपी औषधि, किसका सेवन किस प्रकार से किया जाना चाहिए, बहुत मार्मिक प्रसंग था। देखेंगे उसको, निकालेंगे वापस, उसको सुन करके कहीं शॉर्ट वीडियो में निकाल करके देंगे आपको। देखो क्या कह रहे हैं, धर्मात्माओं का कर्तव्य है कि न गिरने दें, क्योंकि गिरते हुए को उठाना, गिरते हुए को उठाना ही धर्मात्मा का कर्तव्य है। ये धर्मात्मा का कर्तव्य है कि गिरते हुए व्यक्ति को उठाया जाना चाहिए। उठाओ आप, मत गिरने दो।
धर्म मार्ग से, धर्म मार्ग से
धर्म मार्ग से कह दिया ना, सम्यक दर्शन सम्यक चारित्र से गिरने की बात कह दी ना। कोई सम्यक दर्शन से विचलित होता हुआ नजर आ रहा है, हमें लग रहा है ये व्यक्ति यार यदि इस तरह से कदम बढ़ाएगा भैया गलत गलत रास्ते पर चल पड़ेगा ये, इसको पता नहीं है इसके अंजाम क्या होंगे। आप उन्हें आगाह कर दीजिए। आगे आने वाले खतरे से बच्चे अनजान होते हैं, बच्चे समझते नहीं हैं, उनको सही दिशा निर्देश दीजिए, बच्चों को सही बात बतलाइए, सही गाइडेंस दीजिए उन्हें, उन्हें बतलाइए बेटा ये जो चकाचौंध दिखाई देती है ना, इसमें दम नहीं है। युवा साथी मरते हुए दिखाई दे रहे हैं, आज मेरा वो दोस्त मर गया, आज मेरा वो साथी मर गया, कितनों को हमने जाते हुए देखा है बीस साल की उम्र में बच्चों के बराबर के मर रहे हैं। बोलो आप, तो आप देखेंगे तो फिर लगेगा यार ये सब आसार है, हम जिस तरफ भाग रहे हैं क्या दम है इसके अंदर, अच्छे इसमें कौन सी शांति मिल जाएगी। सुख नहीं विषय भोगों में है। हे जिनेंद्र देव, आपको देख करके ये सदज्ञान हुआ। हम ये नहीं कह रहे हैं कि आप उन्हें अभाव में रहना सिखाइए, लेकिन इसके बिना भी जिंदगी होती है, ये भी सीखना जरूरी है, समझना जरूरी है, साधना भी जरूरी है, आराधना भी जरूरी है, ठीक है ना। सबको सबके हिसाब से व्यवस्थित रीति से होना चाहिए, फिर जिसको जितना समझना होगा उतना समझेगा, दबाव भी तो नहीं है, ये तो पद्धति सिखा रहे हैं, फिर जिसकी जैसी होनहार। हमारा क्या कर्तव्य है वो हमें यहाँ सिखाया जा रहा है। स्थितिकरण, अभी स्थितिकरण का यदि मैं सच्चा आत्मकल्याण की दृष्टि से अर्थ बतलाऊं तो मैं ये कह सकता हूं, पर पदार्थों की तरफ अपनी दौड़ती हुई परिणति को अपने स्वभाव में ही स्थित करना, इसका नाम स्थितिकरण है। क्या क्या कहा? पांचों इंद्रियों के विषय भोगों की तरफ, पर पदार्थों की तरफ, जगत की तरफ, दुनिया की तरफ, और मैं यहां तक भी कह सकता हूं जिनवाणी और पंच परमेष्ठी की तरफ भी यदि परिणति दौड़ रही है तो उसको वहां से हटाकर, घबराना नहीं, क्या कह रहा हूं, उस परिणति को पंच परमेष्ठी, देवशास्त्र गुरु, जिनवाणी, इनसे हटाकर अपने स्वभाव में स्थित करना, इसका नाम है स्थितिकरण। क्या उपयोग बाहर नहीं जाए, उपयोग दौड़े नहीं, कहां दौड़ रही है, कब तक दौड़ती रहेगी हमारी ये परिणति? क्या अनंत अनंत काल हो गया भैया, अनगिनती जन्मों में, अनगिनती कल्पों में कितने भव बीत गए संकल्प विकल्पों में। जिया कब तक उलझेगा संसार विकल्पों में, संकल्प विकल्पों में। इसलिए अपने आप में स्थित करना, ये निश्चय से स्थितिकरण है। स्वयं स्थितिकरण की बात कीजिए, औरों को सामायिक की प्रेरणा दीजिए, औरों को ध्यान की प्रेरणा दीजिए, औरों को आराधना की प्रेरणा दीजिए, औरों को स्वाध्याय की प्रेरणा दीजिए। जिनवाणी के अंदर मिलेगी ये सारी बातें। क्या क्या मेरी मैली परिणति नाथ कब निर्मल होगी? क्या मम परम विशुद्धिर, क्या अमृत चंद्राचार्य कह रहे हैं, मेरी मैली परिणति को निर्मल करने के लिए मैं इसकी रचना कर रहा हूं। अब मेरी परिणति निर्मल हो गई है, समय सार की टीका करने के बाद में लिखते हैं अमृत चंद्राचार्य किस तरह के प्रयोग किए हैं ज्ञानियों ने। चलिए अब मैं स्थितिकरण से आगे बढ़ रहा हूं। ये स्थितिकरण की भी प्रक्रिया है, ये स्थितिकरण की भी प्रोसेस है। इस स्थितिकरण के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण बिंदुओं की तरफ ध्यान दिया जाना चाहिए। उसका नाम है वात्सल्य। वात्सल्य से स्थितिकरण होता है।
हे, बैठ जा चुपचाप, प्रवचन सुनेगा। नहीं सुनेगा, नहीं सुनेगा, नहीं सुनेगा। क्या? क्योंकि ये, ये जो स्थितिकरण है ना, इस स्थितिकरण के लिए चाहिए वात्सल्य। क्या अगला स्टेप है वात्सल्य अंग। आप उसको प्यार से समझाओ, वो जरूर समझेगा। प्यार की भाषा सब समझते हैं, पशु भी समझते हैं प्यार की भाषा। भाई साहब तो मनुष्य हैं, इंसान हैं ये, तो क्या बात कर रहे हो आप? आप यदि डराएंगे, आप यदि धमकाएंगे, आप यदि परेशान करेंगे, आप यदि ओवर लेक्चर झाड़ेंगे तो कुछ होने वाला नहीं है उससे। आप प्यार से बात कीजिए, उसे बिठाइए, उसकी बात सुनिए, उसकी प्रॉब्लम सुनिए। हो सकता है उसको कोई शब्द समझ में नहीं आते हों, प्रवचन सुनने के लिए साथ में लेकर के बैठाएंगे, चार शब्द समझ में नहीं आएंगे, उन शब्दों का मतलब बतलाएंगे, उन्हें बात समझ में आने लग जाएगी। जो बातें प्रवचन के अंदर आई हों, वो जो कठिन शब्द आए हों, उन कठिन शब्दों का थोड़ा सा परिचय पहले से करा दो आप, और फिर उसके बाद में प्रवचन सुनने के लिए दे दो कि भैया ये चार शब्द आए हैं इसमें, उनको पूरी बात समझ में आने लग जाएगी, वो उससे रिलेट करने लग जाएंगे। लेकिन वात्सल्य चाहिए। मैं पढ़ रहा हूँ, सत्रह नंबर का श्लोक है, सात नंबर का बिंदु, उसी पेज पर, सिक्सटी नाइन नंबर पेज पर। स्वयुत्यान प्रति सद्भाव नाथापेत कैतवा प्रतिपत्तिर्यथा योग्यं वात्सल्यमभिलप्यते। अपने साधर्मी भाइयों के प्रति, ओह धर्मी सो साधर्मियों के प्रति, साधर्मी जिनका धर्म एक है उसका नाम साधर्मी है। क्या सधर्म, जिनका धर्म एक है, जिनकी भावना एक है, जिनकी मंजिल एक है, जिन्हें किसी एक निश्चित मंजिल तक पहुंचना है, उसका नाम है साधर्मी। साधर्मी कौन? अपने साधर्मी भाइयों के प्रति समीचीन भावों से, देखना छल नहीं, परिणामों में छल नहीं होना चाहिए, धोखा नहीं दे रहे हैं हम। हम यदि किसी व्यक्ति को धर्म की चर्चा सुनने के लिए प्रेरित कर रहे हैं, प्रेरणा दे रहे हैं, तो हम छल नहीं कर रहे हैं। क्या समझ में आ रही है बात? ये क्या कह रहे हैं? अपने साधर्मी भाइयों के प्रति, अपने साधर्मी भाइयों के प्रति समीचीन माने सच्चे, माने दिल से, भावना से, मेरा कोई स्वार्थ नहीं है। और सच में साधर्मियों को धर्म मार्ग में लगाने में हमारा क्या स्वार्थ हो सकता है? क्या हमारा क्या स्वार्थ हो सकता है? नहीं नहीं, तुम्हारे प्रवचन सुनने वालों की संख्या बढ़ती है। अरे काई संख्या बढ़ती है, क्या पागलों जैसी बातें करते हो, क्या दम है इसमें? है? चार आदमी कम हो जाएंगे तो हमारे कौन सा फर्क पड़ जाएगा, और दो चार आदमी बढ़ जाएंगे तो उसमें हमारा कौन सा फर्क पड़ जाएगा? भैया कुछ नहीं है इसमें दम। क्या ये तो बात ये कह रहे हैं, समीचीन भावों से परिणामों में जो निर्मलता है और छल कपट रहित, छल नहीं है परिणामों में। हम किसी को धोखा देना नहीं चाहते। हमने आपसे फीस ली है क्या जिग्नेश भाई?
हमें क्या चाहिए, हमें किससे क्या चाहिए, हम किससे क्या मांग रहे हैं भाई साहब? प्रमोद जी भाई साहब, हमने आपसे क्या ले लिया और आपने हमारे को क्या दे दिया, क्या लेना देना है, कुछ फर्क नहीं पड़ता है। समीचीन भावों से छल कपट रहित होकर के किसी को किसी से कुछ लेना देना नहीं भाई। सुनो तो सुनो, नहीं सुनो तो नहीं सुनो, जिसको सुनना है वो सुनो, जिसको नहीं सुनना है वे नहीं सुने। जिनागम की बात है, आगम की बात है भैया, शास्त्रों की चर्चाएं हैं। अब इन शास्त्रों की चर्चाओं की कोई व्यक्ति विराधना करे, कोई व्यक्ति निषेध करे, उसे पता नहीं है। अरे कोई व्यक्ति उसे जाकर के बताओ कि वो क्या पाप कर रहा है। किसी व्यक्ति को ये कहकर कहो जाकर के कि भैया ये जो बातें हैं, जो तीर्थंकरों की बातें हैं, एक द्रव्य दूसरे द्रव्य का कर्ता धर्ता नहीं है, यदि ये बातें कोई व्यक्ति सुन रहे हैं तो तुम्हें क्या परेशानी हो रही है, तुम क्यों परेशान हो रहे हो इस बात को सुनकर के, तुम्हें क्या दिक्कत है यदि चार लोग जिनवाणी की बातें सीख लेंगे तो। पुण्य में धर्म नहीं है, शुभ भाव में धर्म नहीं है, शुभ भाव करते करते मोक्ष की प्राप्ति नहीं होगी, रत्नत्रय ही मोक्ष का मार्ग है, इसके बिना धर्म नहीं होता। यदि ये बातें दो चार लोग सीख लेंगे, दो चार नए साधर्मी लोगों के कान में यदि ये बातें पड़ जाएगी तो क्या बिगड़ जाएगा तुम्हारा? रोको तो मत, कम से कम कितना बड़ा पाप कर रहे हैं कुछ पता नहीं है। मत देखो, मत सुनो, मत जाओ, मंदिर मत जाया करो, अरे इनके मंदिर में मत जाया करो, अरे इनका मत सुना करो, अरे इनके पास में मत जाया करो, इस शास्त्र को मत पढ़ो, इसको मत पढ़ो, उस मंदिर के अंदर, अरे वो तो उनका मंदिर है, अरे वो तो उनका मंदिर है, इनका ये है, अरे क्या क्या पागलपन की बातें हैं, क्या समझ क्या रखा है तुमने, क्या हवा में बातें करते हो? कौन सा किसका मंदिर, मंदिर किसका होता है, किसका होता है मंदिर? Mahaveer Bhagwan का मंदिर है क्या? अच्छा ये उनका मंदिर है, अच्छा अच्छा ये तो उन लोगों का है, अच्छा ये तो उनका है, ये निश्चय वालों का है, ये व्यवहार वालों का है, ये इनका है। क्या क्या पागल हो? Mahaveer Bhagwan का मंदिर है, वीतरागी परमात्मा का मंदिर है, भगवान का मंदिर है, आदिनाथ भगवान का मंदिर है, पार्श्वनाथ भगवान का मंदिर है, वहां भगवान की मूल नायक प्रतिमा विराजमान है। ये व्यर्थ का झगड़ा मत फैलाइए समाज में। समाज में किसी तरह के झगड़े नहीं हैं, लेकिन कुछ स्वार्थी लोगों को पता नहीं क्यों झगड़े में ही मजा आता है, पता नहीं कुछ स्वार्थी लोगों को विवाद में ही मजा आता है। शांति से धर्म आराधना करना उन्हें सुहाता नहीं है, उन्हें पसंद नहीं आता है। उन्हें लगता है ये आराधना क्यों कर रहे हैं, ये आराधना कैसे कर रहे हैं, इनके मंदिर में प्रवचन कैसे चल रहे हैं, ये आराधना कैसे करते हैं, क्या क्या करना है अभी, ये क्या कह रहे हैं? वात्सल्य, छल कपट नहीं, शांति से समझो, शांति से सुनो, शांति से सुनाओ। क्या देखिए, समीचीन भावों से छल कपट रहित यथा योग्य आदर सत्कार करना ये वात्सल्य अंग है। यथा योग्य आदर भी करो, सत्कार भी करो, उनसे निस्वार्थ निष्कपट प्रेम रखना ही धार्मिक वत्सलता है। निस्वार्थ प्रेम है, निष्कपट प्रेम है। क्या बोलो? राजेश अजमेरा जी साहब बिल्कुल सही कह रहे हैं। मैं और दादा साथ में ही गए थे बड़नगर में मंदिर में। दादा और मैं दोनों हमने पांच सात मंदिरों के दर्शन किए साथ में बैठ करके, एक ही गाड़ी में बैठ करके, गाड़ी ड्राइवर लेकर के। दादा था, मैं था, भाई थी और संस्कृति थी हमारे वाइफ। तो हम चारों लोग और ड्राइवर और वो लेकर के गया और बड़नगर में सारे मंदिरों के दर्शन किए। कौन सा तेरह पंथियों का मंदिर है, कौन सा बीस पंथियों का मंदिर है, कहा तेरह पंथी बीस पंथी क्या होता है? क्या वीतरागी प्रतिमा यदि है तो हम उसके दर्शन जरूर करेंगे। क्या यदि हमें वीतरागी प्रतिमा निर्दोष जिनेंद्र देव की प्रतिमा के दर्शन का अवसर यदि कहीं मिल रहा है तो हम जरूर दर्शन करेंगे। देखो क्या कह रहे हैं, उनसे निस्वार्थ निष्कपट प्रेम रखना ये धार्मिक वत्सलता है। साथ में उठो बैठो तो सही भैया, साथ में उठना बैठना ही बंद कर दिया तो फिर क्या होगा? विचारों का आदान प्रदान एक दूसरे के साथ में नहीं होगा तो फिर कैसे वात्सल्य होगा? वात्सल्य माने प्रेम, वात्सल्य माने निष्कपट भाव से, निश्चल भाव से। देखो आगे इसी के संदर्भ में अमित गति श्रावकाचार्य का एक और श्लोक प्रस्तुत कर रहे हैं, जरा देखिए क्या कह रहे हैं। सचिन जी आपका प्रश्न सामने दिख रहा है, यदि निर्दोष कहीं दिखाई देती हैं जिनेंद्र देव जिन प्रतिमाएं, जरूर दर्शन करने योग्य है, ठीक है ना। देखिए क्या, करोति संगे बहुधोपसर्गे रूप द्रुते धर्म धिना ध्यानपेक्ष है चतुर्विधं व्याप्रतिमोज्ज्वलां यो वात्सल्यकारी समतः सुदृष्टि। 79 नंबर का श्लोक है तीसरे अध्याय का, अमित गति श्रावकाचार्य का। वे क्या कहते हैं? मुनि आर्यिका श्रावक श्राविका ऐसे चार प्रकार के संघ में समुदाय रूप से वे किसी एक को किसी भी प्रकार का उपसर्ग व कष्ट आ गया हो, ओहो या आ रहा हो, तो अपने सांसारिक स्वार्थ की वांछा न रखकर केवल धर्म बुद्धि से तन मन और धन के द्वारा यथाशक्ति उस संकट को दूर करना व कराना, ये वात्सल्य अंग है। क्या होता है वात्सल्य? साधर्मियों के प्रति प्रीति क्या होती है? क्या साधर्मियों के प्रति प्रीति क्या होती है? क्या किस तरह की प्रीति है?
देखिए, बीस पंथ तेरह पंथ के नाम पर आप बहुत सारी चर्चाएं आपके दिलो दिमाग में उठ रही हैं, चर्चाएं आप कर रहे हैं। हमारे जयपुर के तीन सौ मंदिर है, तीन सौ मंदिरों के अंदर से पौने तीन सौ मंदिर बीस पंथ आमनाय के हैं, लेकिन उन पौने तीन सौ मंदिरों में से पाँच दस मंदिर भी ऐसे नहीं होंगे जिनके ऊपर फूल और चंदन चढ़ता है। क्या साल में दो दिन पंचामृत अभिषेक होते हैं, बाकी आप रोजाना कभी भी जाएंगे तो आपको वीतरागी जिनेंद्र देव की प्रतिमा के दर्शन मिलेंगे। इसलिए ऐसा मेरा कहना है, आप लोग बिल्कुल विकल्प नहीं करें। आपको जहाँ जैसी परिस्थिति मिलती है, दक्षिण भारत में भी यदि आप जा रहे हैं और यदि आप वहाँ सुबह प्रक्षाल के समय पहुंचकर यदि आप उस जगह पर दर्शन करने के लिए जाएं प्रक्षाल के समय पर, आप बिल्कुल वीतरागी प्रतिमा को निर्दोष रीति से देख करके यदि वहाँ दर्शन करते हैं, किसी प्रकार की कोई उसमें दोष नहीं है।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं श्रीमती संस्कृति जी गोधा के नाना जी एवं नानी जी, स्वर्गीय श्री राजमल जी गोधा, श्रीमती भंवर देवी जी गोधा, लवाण जिला दौसा, राजस्थान।